एक गाउं में एक किसान अपनी पत्नी के साथ रहता था, एक दिन वह किसान अपने खेतों की तरफ जा रहा था, तभी उसे एक गड़े में से आवाज आती है, अरे ये कैसी आवाज है, लगता है कोई कुट्टे का बच्चा है, जो मुसीबत में है, मुझे इसे बचाना होग नहीं तो ये मर जाएगा, फिर वह बढ़े में जांत कर देखता है, तो उसे वहाँ एक छोटा सा कुट्टे का बच्चा दिखाई देता है, वह उसे देखकर दंग रह जाता है, उसका रंग नीला होता है, ये तो कोई कुट्टे का बच्चा लगता है, लेकिन ये तो नील ये रंका कुट्ता नहीं देखा, इसे घर ले चलता हूँ, सुमन तो इसे देखकर बहुत खुश हो जाएगी। फिर वह किसान उस बच्चे को निकालता है और अपने साथ लेकर घर की ओर चल देता है। अरे सुमन जल्दी बाहर आओ, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ। तब ही उसकी पत्मी बाहर आती है और कुट्टे के बच्चे को किसान के हाथ में देखकर चौँख जाती है। हाई, कितना प्यारा है, ये तो नीले रंग का है, अजी आपको कहां से मिला, क्या मैं इसे अपने साथ रख सकती हूँ, मुझे बच्चपन से एक कुट्टे के बच्चे को पालने का बहुत शौक था। हाँ, हाँ, क्यों नहीं, मैं इसे तुम्हारे लिए ही तो लाया हूँ, लेकिन ये आपको मिला कहां से। वह कुट्टा पुरे गाउं में आकर्शन का केंद्र था, वह जब भी गाउं में घूमने निकल था, सारे गाउं वालों की नजर उसी पर टिक जाती थी, क्योंकि किसी ने भी नीले रंग का कुट्टा पहले अपनी जिंदगी में कभी भी नहीं देखा था। अरे भाई, इससे तो ये किसी गड़े में पड़ा हुआ मिला था, मुझे तो लगता है जरूर ही ये कोई जादुई कुट्ता है। तुम्हें क्या लगता है, बाजार में इसकी क्या कीमत होगी। भाई, ये तो नायाब चीज है, ये तो अनमोल होगा, इसके हमें मो मांगे पैसे मिलेंगे। भाई, हर नायाब चीज पर तो सिर्फ हमारा ही अधिकार है। देर किस बात की, आज रात को ही इसे किसान के घर से चुरा लेंगे। अगले दिर पिबा होने पर वे दोनों नीलू को बोरे में डालते हैं और उसे बेचने के लिए निकल पड़ते हैं राफ्ते में उन्हें एक सेट मिलता है उसे उस बोरे में से अजीब अजीब से आवाजे आती है अरे भाई रुको रुको इस बोरे में क्या भरकर ले जा रहे हो भाई ये एक जादूई कुत्ता है ऐसा कुत्ता पूरी दुनिया में केवल एक हाई है ऐसा कैसे हो सकता है बाई जरा मुझे भी तो दिखाओ वह सेट नीलू को देख कर चौंक जाता है तुम्हें इसके लिए सा सोने की मुद्राएं देनी होंगी ठीक है, मुझे मन्जूर है लोग, ये लो तुम्हारी सो मुद्राएं आज से ये कुट्ता मेरा हुआ वहीं दूसरी तरफ नीलू को घर में ना पाकर सुमन और किसान परिशान हो जाते हैं सुमन का रो रो कर बुरा हाल हो जाता है नीलू तुम कहां चले गए, तुम्हारे बिना में कैसे जिऊंगी वापस आ जाओ ना नीलू अजी, मेरे नीलू को कई से भी डून कर लाइए जब तिक वह वापस नहीं आएगा, मैं खाना नहीं खाओंगी ठीक है, ठीक है, तुम रोना बंद करो, मैं उसे ढून कर लाता हूँ फिर किसान गाउं में लोगों से नीलू के बारे में पूछता है अरे भाई, मैंने तुमारे कुत्ते को देखा था वो लल्लन और हरिया तुमारे घर से बोरे में किसी को बर कर ले जा रहे थे वो अवश्य ही तुम्हारा कुत्ता होगा फिर किसान भागता हुआ लल्लन के घर जाता है लल्लन, मुझे पता चल गया है, तुम ही ने मेरे नीलू को चुराया है उसे अभी के अभी वापस लोटा दो, नहीं तो मुख्या से कहकर तुम्हें कड़ी से कड़ी सजा दिलवाऊंगा अरे हरिया भाई, इसे कैसे पता चल गया? मुझे लगता है किसी ने हमें उसे चुराते हुए देख लिया होगा मुझे अभी के अभी मेरा कुटा वापस करो, नहीं तो अच्छा नहीं होगा भाई, तुम्हारे कुटे को तो हमने सौ मुद्राओं में बेच दिया अग तुम चाहो, तो सारी मुद्राओं रख लो, और हमें छोड़ दो नहीं नहीं, मुझे मेरा कुटा ही चाहिए, तुम्हारे पास कल सुभा तक का वक्त है कैसे भी करके उस व्यापारी को ढूंडो, और मुझे मेरा कुटा वापस ला कर दो नहीं तो जेल जाने के लिए तयार हो जाओ इतना बोलकर किसान वहां से चला जाता है अरे मर गए रे, अब क्या करें? ये तो थानेदार की धमकी दे कर गया है ललन भाई, मुझे जेल नहीं जाना, कुछ करो ना हाई रे, अब क्या होगा? चलो उस सेट को ढूंडते हैं उसे, उसके सारे पैसे लोटा कर उस कुट्वे को वापस ले लेंगे वे दुनों सेट की तलाश में निकल पड़ते हैं लेकिन बहुर देर तक ढूंडने पर भी उन्हें वह सेट नहीं मिलता ललन भाई, यहां तो वह सेट का कोई नामों निशान ही नहीं है ना जाने अब तक कहा निकल गया होगा? अब क्या करें? हमरे पास कल सुबह तक का ही वक्त है अरे अरिया, वो देख, यह तो बिल्कुल किसान के कुट्टे जैसा ही लग रहा है तुम्हारी आखों में मोतिया बिंध हो गया है क्या? बेवकूफ, किसान का कुट्टा नीले रंग का था और यह तो भूरे रंग का है क्या तुम्हें नीले और भूरे रंग में फर्क दिखाई नहीं देता? अरे तो क्या हुआ? अगर हम इसे नीले रंग से रंग दें तो उसके बाद यह हूबहू नीलू जैसा ही दिखेगा बात तो तुम सही कहते हो भाई चलो फिर देर किस बात की? अभी इसे पकड़ते हैं फिर वे दोनों उस कुत्ते को पकड़ कर अपने घर ले जाते हैं और नीले रंग का पानी घोल कर उसे उसमें डुबो डुबो कर उसका रंग भी नीला कर देते हैं अरे भाई हरिया ये तो बिलकुल नीलू जैसा ही दिख रहा है फिर अगले दिन वे उस कुत्ते को अपने साथ लेकर किसान की घर जाते हैं अरे भाई मोहन देखो हम तुम्हारे लिए क्या लाएं हैं? जल्दी आओ तुम्हारा नीलू आपस आ गया है जल्दी आओ किसान और सुमन की खुशी का ठिकाना नहीं रहा लल्लन और हरिया तुमने गुनाह तो बहुत बड़ा किया था लेकिन वक्त रहते तुमने अपनी गल्ती को सुधार लिया इसलिए मुझे तुमसे अब कोई शिकायत नहीं है तुम दोनों जा सकते हो फिर वे दोनों वहां से निकल जाते है नीलू तुम वापस आ गये मुझे तुम्हारी कितनी फिक्र हो रही थी कहां चले गये थे तुम हाँ आज की बाद मैं तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगी मेरा नीलू इतने दिनों भाद घर आया है इतना गंदा भी हो गया है चलो अब हम नहाई-नहाई करेंगे फिर सुमल उसे नहलाने लगती है अले मेला नीलू नहाई-नहाई करेगा इतना गंदा हो गया है पानी उसके उपर पढ़ते ही वह कुत्ता छट पटाने लगता है अरे क्या हो अनेलू तुझे तो नहाना बहुत पसंद था आज क्या हो गया तुझे तभी उसका सारा नीला रंग उतरने लगता है अरे ये क्या इसका रंग क्यों उतर रहा है तभी वा कुता गुस्से में आकर सुमन को काट लेता है अरे मर गई रे, हाई रे, अरे सुनो जी, इसने तुम मुझे काट खाया हाई रे अजी सुनते हो, जल्दी आओ, मुझे लगता है ये हमारा नीलू नहीं है देखो, इसका तो सारा रंगी उतर गया ये तुमने ठीक नहीं किया ललन, अब मुझे से बुरा कोई नहीं होगा फिर किसान गुस्से में ललन और हर्या की घर जाता है ए ललन, दर्वाजा खोल, ए ललन, जल्दी दर्वाजा खोल, नहीं तो इसे तोड़ दूगा आज तुझे मुझसे कोई नहीं बचा सकता अरे मर गहरे, ये तो उसी किसान की आवाज है लगता है इसे हमरी तर्कीब के बारे में पता चल गया अरे क्या हुआ भाई, इतने गुस्से में क्यों हो तुमें क्या लगता है, मैं बेवकूफ हूँ तुम किसी भी आवारा कुत्ते को नीला रंग चड़ा कर हमें दे दोगे और हम मान लेंगे कि वो नीलू है भाई, हमें माफ कर दो, हमने उस सेट को ढूनने की बहुत कोशिश की लेकिन उसका कोई नामो निशान नहीं मिला भाई, तुम ये सौ मुद्राएं रख लो अब इससे ज्यादा हम तुम्हारे लिए और कुछ नहीं कर सकते अगर तुम चाहो तो हमें जेल भिजवा दो हम दोनों अपनी गलती की सजा काटने को तयार है किसान उदास हो जाता है और उनसे सौ मुद्राएं लेकर वापस अपने घर आ जाता है मुझे माफ कर दो सुमन मैं तुम्हारे नीलो का नहीं ढून पाया ये लो, ये सौ मुद्राएं है नीलो को बेचने पर उनहें इतने पैसे मिले थे जो उन्होंने मुझे दे दिये, उन्हें अपनी गलती का बहुत पच्चतावा है, लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता नहीं, मेरा निलू जरूर वापस आएगा, हमें काम करते हैं, कल सुबह इन सौमुद्राओं का भोजन खरीद कर गरीबों में बाट देंगे क्या पता उनकी दी हुई दुआउं से हमारा निलू वापस आ जाए, अगले दिन सुबह होने पर वे दोनों उन पैसों से गरीबों में भोजन बाट देते हैं, और वापस अपने घर की ओर चल देते हैं, तभी उन्हें कुछ आवाजे सुनाई देती हैं, वे दोनों चौक ज चले गए थे, मैं तुम्हारे बिना कितनी उदास हो गई थी, किसी ने सच ही कहा है, दुआउं में बहुत शक्ती होती है,